स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
अब तो खैर कुछ दिन की बात है, हफ्ते से भी कम वक्त रह गया है क्रिकेट दोबारा शुरू होने में। आपको याद होगा कि मार्च के बाद से इंटरनेशनल क्रिकेट का मैच नहीं हुआ और इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के बीच ये जो सीरीज है ये तय करेगी आगे चलकर कोरोना काल के बाद क्रिकेट कैसी खेली जाएगी। हर कोई देखेगा, स्पोर्ट्स तक पर इसकी लाइव कवरेज होगी और आप ये भी जानते हैं कि न सिर्फ वहाँ की कहानियाँ इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के बीच उनकी तैयारी, उनके मैच की कहानी है, बल्कि लाइव सेशंस भी आपको मिलेंगे स्पोर्ट्स तक पर हमेशा की तरह। आप सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी बजाइए, स्पोर्ट्स तक के साथ रहिए, क्योंकि ये सीरीज डिफाइन करेगी आगे चलकर भारत कैसे क्रिकेट खेलेगा और आगे चलकर आईपीएल अगर आयोजन करना है तो कैसे होगा। साथ ही साथ हमेशा की तरह माई इलेवन किंग्स ये एक ऐप है, आप इस चैट की डिस्क्रिप्शन में जाएं, फटाफट से इसको डाउनलोड करें, आपको रेफरल भी मिलेगा, आपको साइन अप बोनस भी मिलेगा और आप ये अलग सी गेम है, अपनी स्किल को भी टेस्ट कर सकते हैं। क्रिकेट के अलावा फुटबॉल और बास्केटबॉल भी होता है। लेकिन आज जो सवाल मेरे जहन में है वो ये है ben stokes को लेकर। ben stokes को केयर टेकर कप्तान, क्योंकि जो रूट फादर बनने वाले हैं और उन्होंने पटर्निटी लीव ली है, पहले टेस्ट मैच में वो नहीं खेलेंगे जो आठ तारीख को साउथहैम्पटन में खेला जाएगा, और ben stokes को कप्तानी दी गई है। ben stokes को आ, शायद इंग्लैंड क्रिकेट का बैड बॉय कहा जाता था, जितने विवादों में वो फंसे, लेकिन शायद इंग्लैंड क्रिकेट के सबसे बड़े मैच विनर भी वही हैं। और पिछला एक साल जहां पर आपने वो एशेज देखी, आपने वर्ल्ड कप देखा, ben stokes ने बताया है कि उनका खेल जो है कई दर्जे ऊपर गया है। मतलब क्राइसिस हो, मैच जिताने वाली बात हो, तो ben stokes उनसे बड़ा मैच विनर शायद आज ऑलराउंडर के तौर पर विश्व क्रिकेट में नहीं है। वो कप्तान होंगे, केयर टेकर कप्तान होंगे, लेकिन इंग्लैंड ये भी तय कर चुका है कि आने वाले वक्त में अगर joe root के बाद किसी को टेस्ट क्रिकेट में कप्तानी दी जा सकती है तो ben stokes है। दिक्कत यह है कि कभी-कभी ये दो धारी तलवार हो जाती है और मुझे सीधा-सीधा अगर मैं इंग्लैंड क्रिकेट को देखूं पिछले चालीस एक साल में, चालीस पैंतालीस साल में, ben stokes को आज कंपेयर किया जाता है ian botham से, सर इयन टेरेंस बॉथम से, क्योंकि मिड सेवेंटीज़ में ian botham आए एक यंगस्टर के तौर पर, जिस तरह से उन्होंने तेज़ी से विकेटें ली, रन बनाए और तीन साल के अंदर अंदर उनको इंग्लैंड की कप्तानी भी मिल गई थी। उन्नीस सौ अस्सी में वो कप्तान बन गए इंग्लैंड के। बोथम का भी विवादों के साथ नाता था, वो भी विवाद में फंसते थे, लेकिन उनसे बड़ा कोई मैच विनर नहीं था। ऑलराउंडर थे वो भी, गेंद के साथ और बल्ले के साथ, जैसे ben stokes हैं। लेकिन ian botham को जब कप्तानी दी गई वो यंग थे। आज ben stokes की उम्र तकरीबन उनतीस साल है, ये फर्क है। ian botham कप्तानी को संभाल नहीं पाए। ian botham कप्तानी को इसलिए नहीं संभाल, संभाल पाए क्योंकि कई बार खिलाड़ी में एक क्षमता होती है अपना बेस्ट देने की, लेकिन शायद अपने लिए जो उसके बेस्ट होता है वो दूसरों से बेस्ट निकाल नहीं पाता। ian botham का अपना खेल डिप किया, ENGLAND हारना शुरू हुआ और सारा का सारा जो नजला था वो ian botham पर गिरता था, यानी कि उनकी आलोचना होती थी। और कई ऐसे प्लेयर होते हैं जो बहुत फियर्स होते हैं, वो आलोचना को ले नहीं पाते, वो आलोचना को ले नहीं पाते और रिटेलिएट करते हैं। तो ian botham का खेल भी डिप किया, ENGLAND हारना शुरू हुआ और 1981 की वो एशेज सीरीज जो कि शायद सबसे मशहूर एशेज सीरीज थी, उसमें ENGLAND पहले दो Test मैच के बाद जब 1-0 डाउन हो गया, ian botham ने कप्तानी छोड़ दी। एक यंग कप्तान जिसे कहा गया था कि ENGLAND क्रिकेट का सबसे बड़ा मसीहा, एक साल के अंदर उन्होंने कप्तानी छोड़ दी। अब जब कप्तानी छोड़ी गई तो इंग्लिश क्रिकेट में यह भी बात आई कि क्या ian botham एक फ्लैश इन द पैन थे, वो आए और ख़त्म हो गए। Test मैच की कप्तानी मिली माइक ब्रेरली को। अब माइक ब्रेरली कप्तान थे, उनको कप्तानी के तौर पर जाना जाता है, आर्ट ऑफ कैप्टनसी की किताबें लिखते हैं, लोग उनके बारे में बात करते हैं। माइक ब्रेरली को अगर आप कप्तान ना हो टीम में एज बल्लेबाज भी नहीं खिलाते, वो इतने साधारण बल्लेबाज थे, ओपन करते थे लेकिन बहुत साधारण बल्लेबाज थे, लेकिन उनकी जो कप्तानी की कला थी उस पर आज किताबें लिखी जाती हैं। आज जब आप लीडरशिप की बात करते हैं तो ये माइक ब्रेरली की बात करते हैं। तो माइक ब्रेरली को कप्तानी दी गई, उनको बुलाया गया। माइक ब्रेरली ने आते ही ian botham से उस Test मैच में बेस्ट निकाला, जिसे बोथम्स Test कहते हैं, हेडिंगले में। कैसे ENGLAND पीछे हार गया, फॉलो ऑन कर रहा है, ian botham ने वो 150 रन बनाए, उसके बाद बॉब विलिस ने आखिरी दिन आके विकेटें ली और वो एशेज ऐसी पलटी कि ENGLAND उस सीरीज को जीत गया। ian botham ने उसके बाद कप्तानी नहीं की क्योंकि वो जानते थे कि कप्तानी का भार मैं संभाल नहीं पाऊंगा। तो यही सिमिलैरिटी ian botham और ben stokes में है, खेल और उनके इंडिविजुअलिटी को लेकर, क्योंकि वो भी उसी तरह की शख्सियत है जैसे बॉथम थे, विवादों के साथ रहना, विवादों के बीच खेलना। तो अब ये एक डर जरूर होगा इंग्लिश क्रिकेट एस्टैब्लिशमेंट में कि कल को अगर joe root के बाद ben stokes को कप्तानी बनाना देना है, उनको ग्रूम करना है, तो क्या is he ready? Ben Stokes तो कह रहे मैं तैयार हूं और कप्तानी कोई नहीं छोड़ना चाहता। ben stokes ने कहा मैं तैयार हूं, लेकिन अब उनका इम्तिहान होगा। भले ये सिर्फ एक Test मैच है, भले ये एक तरह से केयर टेकर कप्तान है, आपको जज भी नहीं किया जाएगा, लेकिन मुझे लगता है कि या तो आपको लगेगा कि हाँ ben stokes ना सिर्फ बहुत बड़े खिलाड़ी, एक ऑलराउंडर हैं, शायद कप्तान के तौर पर भी वो बेस्ट निकाल सकते हैं, या फिर आपको आ, ये दिखेगा कि वो जिम्मेदारी कैसे बैलेंस करते हैं, कप्तानी की जिम्मेदारी और बैटिंग बॉलिंग की जिम्मेदारी। ian botham जरूर कप्तान के तौर पर फेल हुए, लेकिन कई ऐसे ऑलराउंडर्स थे जो कप्तान के तौर पर कैरिस्मेटिक लीडर्स थे। कपिल देव, इंडिया के कपिल पाजी, इमरान खान पाकिस्तान से, ये बहुत कैरिस्मेटिक थे। इवन स्टीव वॉ, हालांकि स्टीव वॉ जब कप्तान बने तो वो गेंदबाजी इतनी नहीं करते थे, वो एक बल्लेबाज बन चुके थे। तो ऐसा नहीं है कि ऑलराउंडर कप्तान नहीं हो सकता, ऑलराउंडर कप्तान हो सकता है, अच्छे कप्तान रहे हैं। लेकिन फिर बात वहीं आ जाती है कि क्या ben stokes उसके लिए तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं सीरीज के लिए? अगर हाँ तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी भी बजा दीजिए, क्योंकि मज़ा बड़ा आने वाला है। बड़ा इंतज़ार किया यार क्रिकेट के लिए हम सब ने, तकरीबन तीन साढ़े तीन महीने का इंतज़ार किया है। अब वो घड़ी आ गई है जहां पर हम कह रहे हैं कुछ दिन रह गए। इंग्लैंड वेस्ट इंडीज सीरीज़ में हम सबको आगे देखना है कि क्या है, भविष्य क्या है, क्योंकि ये कह देना बड़ा आसान होगा कि यार ये टूर कर लो, या आईपीएल करा दो, वो सीरीज़ खेल लो, लेकिन जब क्रिकेटर एक टेस्ट मैच खेलेंगे उसके दौरान पता चलेगा कि गेंद को लेकर कितना सहमे हैं, प्लेइंग कंडीशंस क्या ऑल्टर होती हैं जब गेंद पर थूक नहीं लगाते, खिलाड़ी एक दूसरे के साथ कैसे रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें अब जो हैं पर्दा उस पर से हटने वाला है। मैं तो इंग्लैंड वेस्ट इंडीज सीरीज़ को लेकर बहुत एक्साइटेड हूँ। अगर आप हैं तो स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत।